यस बच्चों बेटा, हेलो बेटा, स्वागत है आपका GURUNEETi में बेटा। तो GURUNEETi के सर क्वेश्चन बॉटनी के, मैं Ajay Kumar Soni from CLC Sikar. तो बेटा आपके 2013 से 2022 तक जो भी क्वेश्चन NEET के अंदर आए हुए हैं उन क्वेश्चनों को अपन सॉल्व करेंगे, ठीक है, <clears throat> विथ कंटेंट के साथ। तो चलते हैं अपन के पास जो है कौन सी है बेटा, अपन के पास यहाँ पर है आपके प्लांट डाइवर्सिटी टॉपिक, और उसके अंदर भी आपका the living world and biological classification, ठीक है। तो स्टार्ट करें बेटा, ओके। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, नील हरे शैवाल जिनको बोलते हैं साइनोबैक्टीरिया, धान के खेतों के अलावा किसके कायिक भाग के अंदर भी पाए जाते हैं? Besides paddy field, cyanobacteria are also found inside vegetative part. अब अपन जानते हैं साइनोबैक्टीरिया क्या है, बीजीए। अब बीजीए पैडी फील्ड के अंदर तो होता ही है, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है बेटा। बट हायर प्लांट की जो रूट होती है, हायर प्लांट की रूट कौन सी, साइकस। तो साइकस प्लांट की जो रूट होती है बेटा, वहां पर भी ये साइनोबैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। तो आंसर कौन सा जाएगा बेटा, फोर्थ आंसर is the correct हो जाएगा। यस बेटा, हाँ। अब आता है क्वेश्चन नंबर सेकंड, साइनोबैक्टीरिया में कुछ वर्णक युक्त झिल्लीदार प्रसार क्या है? Pigment containing membranes extension in some cyanobacteria are. भाई साइनोबैक्टीरिया में जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उस मेम्ब्रेन के क्या है प्रसार या एक्सटेंशन? क्या न्यूमेटोफोर हो सकता है? नहीं, क्योंकि न्यूमेटोफोर तो रूट होती है बेटा। क्या हेट्रोसिस्ट हो सकता है? ये भी नहीं, क्योंकि हेट्रोसिस्ट आप जानते हो नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाली स्ट्रक्चर होती है। अब देखो दो है यहां पर, बेसल बॉडी नहीं हो सकती, तो क्या बचा? क्रोमेटोफोर्स, ठीक है। तो क्रोमेटोफोर्स हो चाहे मीजोसोम्स हो, दोनों प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बेटा एक्सटेंशन से बनते हैं, और यही आता आंसर आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, निम्नलिखित में से किसके गहरे समुद्र में जल में पाए जाने की संभावना है? Which of the following are likely to be present in deep sea water? देखो डीप सी के अंदर तो दो ही होते हैं बेटा मेनली। देखो एक तो होते हैं मान लीजिए आर्की बैक्टीरिया और एक होते हैं रेड एल्गी, है ना। तो मेनली यहां पर कौन है? आर्की बैक्टीरिया ज्यादा सही है, तो archaebacteria the correct. Okay.
क्वेश्चन नंबर है फोर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? Which of the following is not a correct statement? चलो भाई, कौन सा करेक्ट नहीं है? सबसे पहला है संग्रहालय पादपों और जंतुओं की तस्वीरों का संग्रहण है। ए म्यूजियम है the collection of the photograph of plant and animal. अरे भाई यही क्या है, करेक्ट नहीं है, गलत हो गया। बाकी देखो सब की इज द टैक्सोनॉमिक हेड सही है, हर्बेरियम हाउस डायफ्रस सही है, botanical garden have the collection of the living plant and reference सही है। तो कौन सा गलत है? First answer. ओके, अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है five. Five kingdom system the classification suggested R H Whittaker द्वारा प्रस्तावित पांच जगत वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस पर आधारित नहीं है? अरे भाई मोड ऑफ रिप्रोडक्शन नहीं है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। तो presence of the absence well defined nucleus इसके आधार पर नहीं है, आपको पता है बेटा, क्योंकि यहां पर आप जानते हो एब्सेंस और प्रेजेंट वेल डिफाइंड न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस के बेस पर यहां पर कंप्लीटली नहीं बताया है, ठीक है ना। बाकी मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, complexity of the body organisation है, ये सारे आपके कंप्लीटली है। पहला आंसर is नहीं। क्वेश्चन नंबर है सिक्स आपका, archaebacteria different from eubacteria in. भाई आर्की बैक्टीरिया you bacteria से किस प्रकार डिफरेंट? तो या तो सेल वॉल होगा या सेल मेम्ब्रेन होगा, क्योंकि दोनों में डिफरेंट होता है, तो सेल मेम्ब्रेन ज्यादा सही है। बाकी आप देख लो सेल वॉल तो है ही नहीं, बाकी सेल मेम्ब्रेन से ये डिफरेंट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, जीवाणुओं में सूत्र कणिका का कार्य कौन निभाता है? Which structure perform the function of the mitochondria in bacteria? अरे बैक्टीरिया का मतलब तुम जानते हो बेटा, जो माइटोकॉन्ड्रिया रेस्पिरेशन करता है वहां कौन करेगा? मेसोसोम्स। आंसर कौन सा हो जाएगा? Fourth is the correct answer. Question number आठ, अनॉक्सी प्रकाश संश्लेषण किसका अभिलक्षण है? An anoxygenic photosynthesis is the characterised of. देखो एन ऑक्सीजेनिक जो ऑक्सीजन से संबंधित नहीं है, रोडोस्पाइरिलम हो सकता है, स्पाइरोगरा है, क्लाइमाडो अल्वा, बाकी के आप जानते हो ये सब ऑक्सीजेनिक वाले हैं, कौन सा नहीं है? रोडोस्पाइरिलम वाला। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट, क्योंकि ये बैक्टीरिया है बेटा।
क्वेश्चन नंबर नाइन, कुंडलित आरएनए रज्जु और पेटिकांश निर्मित कौन से दर्शाता है? Which of the following show coiled RNA? RNA जैसे इसका कोल्ड इस प्रकार का होता है, ठीक है ना बेटा। पोलियो वायरस नहीं, टोबैको मोजेक वायरस यस, ये बिल्कुल सही लग रहा है क्योंकि टोबैको मोजेक वायरस का आपने देखा होगा इस प्रकार की कंडीशन, ये ऐसा होता है। Question number ten, viruses have, virus का क्या पाया जाता है? डीएनए एनक्लोजिंग प्रोटीन कोट बिल्कुल सही है, प्रोकैरियोटिक न्यूक्लियस गलत है, सिंगल क्रोमोसोम्स गलत है, बोथ डीएनए एंड आरएनए नहीं, तो एक कौन सा है? First answer. ओके, क्योंकि पता है बेटा वायरस के अंदर या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा। गतिमान जीवाणु किसके द्वारा गति करते हैं? The motile bacteria are able to move by. अरे भाई बैक्टीरिया के अंदर अब अगर मूवमेंट हो रहा है तो फ्लैजिला के थ्रू होगा। किसके थ्रू होगा? फ्लैजिला के थ्रू, सिंपल सी बात है। Question number twelve, which of the following micro organism possess large amount of peptidoglycan? अरे पेप्टिडोग्लाइकोन मतलब आप जानते हो सेल वॉल, और सेल वॉल मेनली आप जानते हो म्यूकोपेप्टाइड या पेप्टिडोग्लाइकोन, वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में होती है, तो आंसर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। यस बेटा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर है thirteen, a broad spectrum antibiotic is the affected. एक विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक असरकारक है, कम सांद्रता में, लो कंसंट्रेशन में, हर एक जीवाणु वायरस के विरुद्ध against the bacteria and the viruses, सूक्ष्म जीवों की वैधता पर ऑन वैरायटी और माइक्रो ऑर्गेनिज्म, और रोग कारक और परपोषी दोनों के विरुद्ध against both the pathogenic host. भाई ऑन वैरायटी और माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो भी प्रकार की माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया होते हैं बेटा, और वो रेगुलर क्या करते हैं, वो बैक्टीरिया यहां पर अगेंस्ट होते हैं किसके, एक दूसरे के। तो इसलिए अपन देख सकते हैं कि यहां पर mainly variety of micro organism ज्यादा सही जा रहा है ये, तो ये आपका बिल्कुल राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर है fourteen, find the odd one. Odd one मतलब विषम को चुनिए, टाइफाइड, मुम्प्स, रेबीज, इन्फ्लुएंजा। देखो टाइफाइड बैक्टीरिया डिजीज है, मम्प्स वायरस डिजीज है, रेबीज वायरस डिजीज है, इन्फ्लुएंजा वायरस डिजीज है, तो कौन सा बचा? टाइफाइड। तो टाइफाइड आप जानते हो ये है बैक्टीरियल डिजीज, तो ये डिफरेंट हो गया।
हाँ बेटा, क्वेश्चन नंबर अब आता है 15। तो 15 में आप देख रहे हो बेटा, निम्न में से कौन सा कथन सही है? Which statement from the following is true. तो आपको ध्यान में रखना है बेटा, अरिस्टोटल को फादर ऑफ टेक्सोनॉमी नहीं कहते, इसको अपन अपन जानते हो फादर ऑफ टेक्सोनॉमी किसको बोलते हैं? कैरोलस लीनियस को कहते हैं, ठीक है ना बेटा। कीमो टेक्सोनॉमी जीव संरचना आधार पर नहीं है, क्योंकि कीमो टेक्सोनॉमी आप जानते हो केमिकल के बेस पर होती है, इसलिए ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। Community is the group of the different population. Community आप जानते हो पॉपुलेशन का ही ग्रुप होता है, डिफरेंट जिसमें होता है, तो ये आपका सही है। Third answer is the correct. Okay, concept of species was given John Ray, John Ray ने दिया था, ये मेयर साहब ने दिया था, इसलिए ये भी गलत है, ठीक है ना। तो आंसर तीसरा बिल्कुल ओके। क्वेश्चन नंबर है 16, <coughs> सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकरण के जीवाणु को वंश है। Symbiotic nitrogen fixation bacteria belong to the genus. भाई सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन जो करने वाला कौन है? राइजोबियम। सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन कौन है? राइजोबियम, जो लेगुमिनेसी प्लांटों में पाया जाता है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? थर्ड आंसर है क्लियर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, किस वैज्ञानिकों को सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है? Which scientist the known as the father of microbiology. अब जब माइक्रोबायोलॉजी को लुइस पाश्चर है, क्योंकि लुइस पाश्चर ने ही काम किया था बेटा, आपको पता है। भाई एक तो ल्यूवेन हॉक था, एक, एक लुइस पाश्चर था, ये दो ही साइंटिस्ट थे जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे। क्वेश्चन नंबर है 18, a place where the plant live the non age. अरे हैबिट या आवास, तो हैबिटेट जो होती है वही तो आवास होता है, तो वहां पर ये प्लांट आसानी से रह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर है 19, which of the following is not a blue green algae. भाई ब्लू ग्रीन एल्गी कौन सा नहीं है? एनाबिना है, ओसिलोट, ओसी, ओसिलेटोरिया है, क्लेमाइडोमोनास नहीं है, और नॉस्टॉक है। जिसका मतलब है कौन सा नहीं है? क्लेमाइडोमोनास, क्योंकि क्लेमाइडोमोनास ग्रीन एल्गी है, ना कि ब्लू ग्रीन एल्गी है। इस बात को ध्यान रखें। Question number 20, in taxonomic classification the correct sequence is. भाई देखो, अगर बात अपन करते हैं किंगडम की, ये किंगडम, फिर आप जानते हो बेटा फाइलम या डिवीजन जिसको बोलते हैं, ये डिवीजन है, ठीक है ना। फिर क्या आता है आपकी क्लास आती है, फिर क्या आएगा क्लास के बाद बोलो, फिर ऑर्डर, फिर फैमिली, <clears throat> बोलो, फिर स्पीसीज और फिर जीनस। कितने हो गए? एक दो तीन चार पाँच छह सात, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो क्लास के बाद दे रखा है ये ऑर्डर, फैमिली, स्पीसीज और जीनस, लेकिन स्पीसीज जीनस उल्टा हो गया। तो पहले क्या आना चाहिए? पहले आना चाहिए जीनस। भाई पहले क्या आएगा? जीनस, और इसके बाद क्या आएगा? स्पीसीज। अब देखो ऑर्डर, फैमिली, ऑर्डर देखो यहाँ पर ऑर्डर से चल रहा है, फैमिली, क्लास गलत हो गया ये। इधर देखो क्लास, तो फिर क्लास आ रहा है, ऑर्डर, फैमिली, जीनस और स्पीसीज, ठीक है ना भाई। और तो कोई लग नहीं रहा भाई, क्लास पहला लग रहा है, ठीक है ना। क्लास के बाद क्या चल रहा है? ऑर्डर चल रहा है, फैमिली चल रहा है, लेकिन इन्होंने क्या कर दिया? गड़बड़ कर दी यहाँ पर, स्पीसीज दे दी पहले, जबकि जीनस आना चाहिए, ठीक है ना। तो इसलिए कौन सा सही है? Third answer is the correct, class, order, family, genus और स्पीसीज। ओके, क्वेश्चन नंबर 21, जीवाणु जिनकी पूरी सतह पर कसाब समान रूप से बटे रहते हैं कहलाते हैं। Bacteria with a large number of flagella uniformly distribute all over the cell surface are. देखो बैक्टीरिया के बेटा आप जानते हो, अगर फ्लैजिला एब्सेंट है तो इसको बोलते हैं अट्राइकस, इस बात को ध्यान रखें। और जब फ्लैजिला के सब कंप्लीट सरफेस पर फ्लैजिला प्रेजेंट हो, इस प्रकार से चारों तरफ फ्लैजिला ही फ्लैजिला हो इस प्रकार से, तो इस कंडीशन को बोलते हैं पेरीट्राइकस। क्या बोलते हैं इसको? पेरीट्राइकस। एम्पीट्राइकस मतलब होते हैं जिसमें दोनों सिरों पर क्या होते हैं? फ्लैजिला होते हैं। ये कह रहा है सबसे लार्ज नंबर पर किसमें होंगे, तो लार्ज नंबर तो पेरीट्राइकस में होंगे, क्योंकि सबसे ज्यादा फ्लैजिला चारों तरफ होंगे, बैक्टीरिया के राउंड पे होंगे, तो इसलिए आंसर कौन सा हो जाएगा? Second answer is correct. अगला जाओ क्वेश्चन नंबर 22, which of the following prokaryotic evolve oxygen in photosynthesis like that the plant? निम्नलिखित में से कौन सा प्रोकैरियोटिक प्रकाश संश्लेषण पौधों की तरह ऑक्सीजन निकालता है? अरे भाई ब्लू ग्रीन एल्गी होगा, वो ही फोटोसिंथेटिक करेगा और ऑक्सीजन रिलीज करेगा, याद करो। तो रोडो सूडोमोनास क्या हो सकता है क्या? नहीं। क्लोरोबियम <coughs> नहीं। नोस्टॉक यस। हेलोबेट्रियम नहीं। तो नोस्टॉक है ना बना क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी है, तो आसानी से क्या कर देंगे बेटा? ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं जो।
क्वेश्चन नंबर है 23, निम्नलिखित कौन सर्वश्रेष्ठ नत्रजन नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सक्षम होता है? Following the the highest nitrogen fixation. भाई एजोस्पाइरिलम करेगा क्या? नहीं। नोस्टोक, तो नोस्टोक का भी काम होता है क्योंकि ये भी ब्लू ग्रीन एल्गी होता है। राइजोबियम, राइजोबियम आप जानते हो बेटा क्या है, ये मेनली सिम्बायोटिक है और सबसे ज्यादा हाई नाइट्रोजन क्या करेगा, मैक्सिमम करेगा, तो ये वाला सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु NO2 से NO3 में बदलता है? भाई देखो अमोनिया है, अमोनिया से NO2 और NO2 से NO3, ठीक है ना। तो इस प्रोसेस को अपन जानते हैं क्या बोलते हैं, नाइट्रिफिकेशन। क्या बोलते हैं इसको बेटा? नाइट्रिफिकेशन कहते हैं। ये नाइट्रिफिकेशन हो गया। अब नाइट्रिफिकेशन में आप जानते हो एक तो यहां पर बैक्टीरिया आएगा ए और एक बी, सिंपल सी बात है। तो अपन को यह ध्यान रखना है यहां पर कौन सा आएगा, तो नाइट्रोसोमोनास और दूसरा नाइट्रोबैक्टर। अब ये पूछा है आपका NO2 से NO3, इसका NO2 से NO मतलब है नाइट्रोबैक्टर, यहां पर नाइट्रोबैक्टर आएगा ये। तो आंसर कौन सा हो गया? तीसरा आंसर इधर करेक्ट हो गया, ठीक है ना बेटा। तो इधर आएगा नाइट्रोसोमोनास, उधर आ जाएगा कौन? नाइट्रोसो, नाइट्रोबैक्टर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 25, यदि सूक्ष्म जीव की एक प्रजाति और कवक पृथ्वी पर मौजूद नहीं हो तो क्या होगा? If a single species of bacteria and fungi is not present on our earth, सोचो क्या होगा। अरे सिंपल सी बात है भाई, कोई चीज रखी है तो वैसी की वैसी रखी रहेगी, मतलब उसको डीकम्पोज नहीं हो पाएगी। कोई जानवर मर गया वैसा ही वैसा पड़ा रहेगा, कभी वो डिकम्पोज नहीं हो पाएगा, तो बॉडी सड़ेगी नहीं, कोई पदार्थ सड़ेगा नहीं। तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, dead bodies and the excretion will be pile up. तो पहला मृत शरीर और मृत का ढेर लग जाएगा, क्योंकि इनको डिकम्पोज करने वाला कोई होगा नहीं, सिंपल सी बात है। तो क्वेश्चन कौन सा हो गया, आंसर फर्स्ट नंबर हो गया। क्वेश्चन नंबर है 26, match the column disease with the correct type of the vaccine. देखो वैक्सीन ट्यूबरक्लोसिस हार्मलेस बैक्टीरिया है, वैसे जूलॉजी क्वेश्चन है ये भी।
तो ट्यूबरक्लोसिस आप जानते हो हार्मलेस बैक्टीरिया जो वैक्सीन लगाते हैं बेटा, ये बात को ध्यान रखें, क्योंकि उसको क्या करते हैं, इनएक्टिव करते हैं। यस बेटा, तो पहले का कौन सा हो रहा है, फोर्थ हो गया यहाँ पर, ठीक है। बी का देखिए whooping cough, whooping cough killed bacteria, क्योंकि ये बैक्टीरिया को मारती है, तो बी का थर्ड हो गया। फिर यहाँ पर देखते हैं सी डिप्थीरिया, डिप्थीरिया में आता है इनएक्टिवेट टॉक्सिन, क्योंकि इनएक्टिवेट टॉक्सिन उड़ता है, उसको अपन इनएक्टिवेट करते हैं तब जाकर वो टॉक्सिन कंप्लीट होता है। तो ये आपका डिप्थीरिया का ये हो गया। और बचा कौन सा, पोलियो, हार्मलेस वायरस है, तो इसलिए ये आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, first answer is the correct हो जाएगा, ठीक है। बस आपको अपन को ये स्टेज में वैक्सीन में कौन सी फर्स्ट बार सेकंड बार ये रिसर्च की गई थी, बुक आप जूलॉजी में देखते हो सारी चीजें, तो ये भी ध्यान रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर है 27, which one of the following is not inclusion body. प्राक केंद्रकीयों में निम्नलिखित में से कौन सा एक अंतस्थ पिंड नहीं पाया जाता? भाई देखो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया के अंदर साइटोसोल है, साइटोसोल के अंदर कौन कौन से इंक्लूजन बॉडी नहीं पाई जाती? और वैसे देखो तो सबसे ज्यादा पाई जाती है ग्लाइकोजन पाया जाता है, ठीक है, तो ग्लाइकोजन होगा, यस। फॉस्फेट ग्रेनुल्स पाए जाते हैं, यस। साइनोफाइसिन ग्रेनुल्स पाए जाते हैं, यस, लेकिन क्या नहीं मिलेगा भाई, पॉलीसोम नहीं मिलेगा। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड पॉलीसोम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 28, chromatophores take part in. Chromatophores मैंने अभी बताया था आपको, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के क्या है बेटा, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के मेनली क्या है, ये एक्सटेंशन है और ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। तो ब्लू ग्रीन एल्गी जो होते हैं मेनली, है ना, बैक्टीरिया साइनोबैक्टीरिया, उनके अंदर ज्यादातर पाए जाते हैं। तो फोटोसिंथेटिक का मेनली काम होता है इनका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 29, select the wrong statement, गलत कथन को चुनिए। चलो भाई चुनिए। विषाणु डीजे इवानोव्स्की द्वारा खोजे गए थे। वायरॉइड, वायरॉइड को अलग से खोजा था, गलत हो गया, क्योंकि इवानोव्स्की ने तो केवल वायरस को खोजा था, वायरॉइड को नहीं खोजा था। Stanley show that the virus could be crystallize. हाँ ये देखो स्टेनले ने क्या किया, वायरस का सबसे पहले क्रिस्टलीकरण किया था, क्रिस्टलाइज किया था, ये तो हो सकता है, ठीक है, <clears throat> बिल्कुल सही है। The term continuum fluidum was the coined of MW, ये भी बात सही है। Mosaic disease the tobacco and the AIDS the human being are the causes by virus, सही है। इसका मतलब कौन सा गलत हो गया, फर्स्ट गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पर वायरोइड को डिजीज करने वाले को, को डिस्कवर करने वाला कौन था, टीओ डायनीर, तो टीओ डायनर था, इसलिए गलत हो गया।
Question number thirty, cell wall is absent in. देखो सेल वॉल कहाँ नहीं पाई जाती है? एस्परजिलस पाई जाती है, सेल वॉल है क्योंकि फंजाई है। फ्यूनेरिया है पाई जाती है क्योंकि ब्रायोफाइट है। नॉस्टॉक है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, पाई जाती है, लेकिन माइकोप्लाज्मा में नहीं पाई जाती है क्योंकि माइकोप्लाज्मा आप जानते हो cell wall less micro organism होता है। थर्टी वन, वह संरचना जो कुछ जीवाणु चट्टानों या पोषी ऊतकों संयोजी होने से सहायता करती है क्या है? Structure the help some the bacteria to attach the rocks. Bacteria के लिए बात कर रहा है, ध्यान रखना, तो बैक्टीरिया के लिए बात कर रहा है तो होता है फिम्ब्री। तो फिम्ब्री क्या करती है बेटा? रॉक्स के लिए अटैच के लिए काम करती है, इस बात को ध्यान रखें। ये होल्ड फास्ट जो होता है ये तो ध्यान रखना, ये तो एल्गियों के अंदर होता है, बाकी बैक्टीरिया के अंदर ये फिम्ब्री प्रेजेंट होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, जीवों में कौन से समूह में कोशिकाओं की कोशिका भित्ति एक दूसरे पर अतिव्याप्त होकर संयोजित होती है? In which group और organ cell wall form to thin overlapping cell. अरे भाई इस प्रकार से साबुन की डिब्बी की तरह याद करो, इस प्रकार से साबुन की डिब्बी की तरह एक दूसरे से ओपल हो जाती है सेल वॉल। किसकी होगी? क्या स्लाइम मोल्ड की होगी? नहीं होगी। क्रायोफाइटा, क्राइसोफाइटा की हो सकती है, यूग्लिनोइड्स और डायनोफ्लैजेट्स, बताओ किसकी होगी? क्योंकि मेनली आपको पता है बेटा यहाँ पर <clears throat> शुरुआत में जो आपके पाए जाते हैं क्राइसोफाइट्स, ठीक है, और क्राइसोफाइट्स को अपन नॉर्मली अपन एक नाम और जानते हैं, इनको अपन टाइट्स, रेड टाइट्स भी बोल सकते हैं, ठीक है ना बेटा। तो और डायनोफ्लैजेट्स, तो डायनोफ्लैजेट्स आप जानते हो ये भी रेड, रेड के हिसाब से होते हैं, ये जैसे इनमें पिगमेंट जो पाए जाते हैं वो पिगमेंट यहाँ पर ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्राइसोफाइट ज्यादा आंसर सही है। Question number thirty three, which the following are the most suitable indicator of CO2 pollution the environment? Environment को CO2 pollution के लिए कौन करता है? लाइकेन। कौन करेगा? लाइकेन, क्योंकि लाइकेन आप जानते हो बेटा एल्गी और फंजाई दोनों से मिक्स होता है। अब इस लाइकेन को अपन कहाँ लगा सकते हैं? किनारों पर लगा सकते हैं, सड़कों के किनारों पर। तो सड़कों के किनारों पर लगाएँगे तो आप जानते हो कि जहाँ ज्यादा प्रदूषण होगा वहाँ नष्ट हो जाएँगे ये, जहाँ कम प्रदूषण होगा वहाँ सर्वाइव करेगा। तो प्रदूषण के लिए, पॉल्यूशन के लिए, इंडिकेटर के लिए इसका यूज करते हैं लाइकेन। ओके, अगला क्वेश्चन आ जाओ।
<coughs> नाम पद्धति कुछ विशेष सार्वजनिक मान्य नियम द्वारा निर्धारित होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन नाम पद्धति के नियम के विरुद्ध है? कौन सा है भैया? जैविक नाम में पहला शब्द नाम वंश का और दूसरा शब्द अतिसंकेत पद। इन अंग्रेजी में देखो, the first word the biological name represent the genus name and the second species, सही है। The name are written the Latin and the Italian. Written में लिखने के लिए केवल इटालियन चाहिए, लैटिन नहीं चाहिए, लैटिन लैंग्वेज है, ठीक है। When written the hand the name of the be underline, सही है। Biological name can be written by the any language, नहीं कर सकते इनको, ये गलत हो गया क्योंकि एनी लैंग्वेज में नहीं लिख सकते इसको, केवल लैटिन लैंग्वेज में ही लिख सकते हैं। यस बेटा, इसलिए चौथा गलत हो गया। क्वेश्चन नंबर 35, निम्नलिखित कौन सा कथन वायरोइड के विषय में गलत है? Which of the following the statement wrong with the viroids? Viroids क्या होते हैं? They are smaller than viruses, सही है। They are cause infection, सही है। Their RNA is the high molecular weight, ये गलत हो गया। They lack of protein coat, ये भी सही है क्योंकि ये हाई मॉलिक्यूलर वेट नहीं होता, नॉर्मली रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 36, वे आदिम प्रोकैरियोटिक प्राणी जो जुगाली करने वाले जंतु है, गोबर से बायोगैस बनाते हैं, तुम जानते हो ये मेथेनोजेंस, क्योंकि मेथेनोजेंस आप जानते हो मीथेन गैस बनाने वाले होते हैं बेटा, मीथेन गैस, गोबर गैस, ठीक है, तो मेथेनोबैक्टीरियम जो काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर है 37, which one of the following statement the wrong? निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है बताओ भाई। Golden algae are the also called desmids, सही है। Eubacteria are also called false bacteria, इनको कर नहीं सकते, गलत हो गया। Phycomycetes are the algal fungi, सही है। Cyanobacteria also called the blue green algae, सही है। कौन सा गलत हो गया? दूसरा, यस, क्योंकि you bacteria को अपन फॉल्स बैक्टीरिया नहीं कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 38, एक नग्न चट्टान पर एक अग्रगामी जीव के रूप में निम्नलिखित कौन सा आएगा? अरे भैया सबसे पहले लाइकेन आएगा। अगर बारेन एरिया है जहां किसी प्रकार की कोई प्लांटिंग नहीं है, वनस्पति नहीं है, तो चट्टानों पर कौन उगेगा? लाइकेन। तो सबसे पहले पायोनियर स्पीसीज कौन सी होगी? लाइकेन।
39, <coughs> which among the following are the smallest living cell known without a defi-, define, definite cell wall, pathogenic and plant as well as animals can be survive without oxygen. अरे विदाउट ऑक्सीजन से कौन रह सकता है जिसमें सेल वॉल भी नहीं होती? अरे भाई माइकोप्लाज्मा। तो माइकोप्लाज्मा जानते हो आप, जो <clears throat> ऑक्सीजन के बिना सरवाइव कर सकते हैं ये, और इनके पास सेल वॉल भी डिफाइन नहीं होती। यस। क्वेश्चन नंबर 40, विरोड विषाणु से भिन्न है, viroid different from the viruses. अरे DNA molecules without protein coat. <coughs> Viroid क्या होते हैं बताओ? देखो वायरस है, ये वायरस है। अब वायरस के दो रूप होते हैं, एक तो होते हैं विरोइड जिसको वायरोइड्स भी कह सकते हैं, एक होते हैं प्रियोन। तो वायरोइड के पास तो केवल और केवल न्यूक्लिक एसिड होते हैं ओनली, लेकिन प्रोटीन नहीं होता इनके पास। इनके पास केवल प्रोटीन होता है, ओनली प्रोटीन प्रेजेंट होता है, न्यूक्लिक एसिड इनमें एब्सेंट होते हैं, ठीक है ना। तो वायरोइड की बात कर रहा है तो न्यूक्लिक एसिड होगा, तो DNA molecules without protein coat बिल्कुल सही है, क्योंकि डीएनए मॉलिक्यूल्स तो होगा लेकिन प्रोटीन नहीं होगा। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? पहला आंसर इज द क्लियर, क्योंकि और तो होगा नहीं। RNA molecule with protein coat, अच्छा विरोइड है, विरोइड है तो विरोइड्स के अंदर तो मेनली आरएनए होता है, यस आरएनए मॉलिक्यूल विथ, लेकिन विथ कर दिया प्रोटीन कोट, ये गलत हो गया। RNA molecule without protein coat, ये तो ये वाला ज्यादा सही हो गया। तीसरा कौन सा ज्यादा सही हो जाएगा? तीसरा आंसर ज्यादा सही हो जाएगा, क्योंकि वायरोइड्स के पास क्या होता है, आरएनए, मेनली आरएनए होते हैं इनके पास, क्योंकि न्यूक्लिक एसिड है, न्यूक्लिक एसिड में डीएनए और आरएनए होगा, तो डीएनए कम होता है इनके पास, आरएनए ज्यादा होता है, तो आरएनए होगा तो लेकिन प्रोटीन कोट नहीं होगा, तो तीन आंसर ज्यादा सही हो गया। ओके, 41, निम्नलिखित में से कौन सा चरम लवणीय दशाओं में जब पाए जाते हैं? Which of the following are found in extreme saline condition. अरे भाई ज्यादा से ज्यादा कंडीशन तो आर्की बैक्टीरिया होते हैं, वो ही ज्यादा मिलते हैं, आपको पता है, क्योंकि एक्सट्रीम कंडीशन में तो केवल यही मिलेंगे आर्की बैक्टीरिया, जो हाई टेम्परेचर पर, लो टेम्परेचर पर ये काफी सर्वाइव कर सकते हैं, है ना। 42, निम्नलिखित में से कौन सा एक पूर्व केंद्र की नहीं है? Which among the following is not prokaryotic. अरे प्रोकैरियोटिक में नॉस्टॉक है, ओसिटलेरिया है, माइकोबैक्टीरियम है और सैक्रोमाइसिस नहीं है, क्योंकि सैक्रोमाइसिस कौन है? ईस्ट सेल है, और ईस्ट क्या है? फंजाई है, और फंजाई क्या होते हैं? यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं।
43, match the item given the column first and column second. देखो भाई जो भी सामने है अब आपको मैच कराना है एक दूसरे के। हर्बेरियम क्या होता है देखो, हर्बेरियम, हर्बेरियम जानते हो, एक booklet containing the list of character and their alternate which is help the identification various of taxa. ठीक है, तो यहां पर ए का कौन सा हो रहा है, थर्ड। ठीक है, थर्ड या फोर्थ। हर्बेरियम देखो, it is a place where dead and the present plant species mount the seat are kept. ये ज्यादा सही लग रहा है हर्बेरियम में, क्योंकि हर्बेरियम में ज्यादातर ये आपका थर्ड वाला ज्यादा सही लग रहा है। ठीक है, ओके। की में क्या है, की में देखो आप जानते हो ये booklet containing list of character there alternate, ये वाला सबसे सही है, बी का फोर्थ। तो ए का थर्ड कहां पर आ रहा है, ए का थर्ड देखो दूसरे तीसरे में है, ये वाला आ गया, लेकिन बी का फोर्थ ये आ गया सेकंड वाले में। यस, तो क्योंकि ये एक ही लग रहा है ये, और तो कहीं है नहीं ऐसा, क्योंकि फिर सी का फर्स्ट देख लो। म्यूजियम क्या होता है, it is a place having the collection of the preserve plant and animal, बिल्कुल सही है ये वाला। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड आंसर ज्यादा क्लियर हो जाएगा। ओके बेटा, ठीक है। <clears throat> 44 क्वेश्चन पे आते हैं। सेलेक्ट द रॉन्ग स्टेटमेंट। क्या है, स्पोरोजोन में पदार्थ चलने और खाद्य संग्रहण करने संरचना है, नहीं। <coughs> बेटा स्पोरोजोन्स के अंदर आप जानते हो किसी प्रकार की कोई लोकोमोशन ऑर्गन नहीं पाया जाता है, इसलिए ये पहला ही गलत हो गया। बाकी और सबसे ये देखो, माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस कहते हैं, ऑल किंगडम केवल मोनेरा को छोड़कर, मशरूम बिलोंग द बेसिडियोमाइसिटीज सही है, cell wall present the membrane the fungi and the plant बिल्कुल सही है। तो first is the correct, not correct. 45, निम्न में से कौन से जीव महासागरों के मुख्य उत्पादक रूप में होंगे? अरे भैया मेनली चीफ प्रोड्यूसर कौन होंगे? डाइटम। कौन होते हैं? डाइटम्स होते हैं। 46, ciliate different from the other protozoans, क्योंकि सिलेट में आप ध्यान रखना, सिलेट में कौन आता है? सीलिया वाला। सीलिया में कौन आता है? पैरामीशियम, यस। और प्रोटोजोअन, प्रोटोजोअन में अलग-अलग कंडीशन होती है, क्योंकि प्रोटोजोआ में देखो स्पोरोजोआ भी आता है, अमीबा भी आता है, जिसको सार्कोडिना कहते हैं। Using pseudopodia for capturing prey नहीं, having two types of nuclei, क्योंकि सीलिया के पास आप जानते हो कि दो टाइप के क्या होते हैं, यहाँ न्यूक्लियस होते हैं, जिनको माइक्रो और मैक्रो न्यूक्लियस कहते हैं। तो ये ज्यादा सही हो गया, क्योंकि मेनली डिफरेंट हो गया इसका प्रोटोजोआ से।
47, आम का कैरोलस लीनियस द्वारा समर्थन सर्वप्रथम व्यक्त किया गया, सही लिखित वैज्ञानिक नाम चयन कीजिए। Select the correct written scientist name of the mango which was the first described by the Carolus Linnaeus. पता है था बेटा जीनस है, <coughs> किसी भी साइंस पे नाम लिखते हैं जीनस है, स्पीसीज है, ठीक है ना, और उसके बाद उसके साइंटिस्ट का नाम लास्ट में आ जाएगा और शॉर्ट में आएगा, ठीक है, लास्ट में आएगा, शॉर्ट में आएगा। तो देखो मैंजीफेरा इंडिका में देखो ये तो हो नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता। मैंजीफेरा इंडिका कैरोलस लीनियस ये बहुत बड़ा है, मैंने कहा शॉर्ट में आना चाहिए तो शॉर्ट में ये वाला सही है, मैंजीफेरा इंडिका लीनियस। ओके। 48, विरोध के विषय में निम्नलिखित कौन सा कथन सही, सही है? Which of the following the correct about. मैंने बताया ना विरोध के पास केवल ओनली क्या है, न्यूक्लिक एसिड है भाई। अब देखो ये NEET में पहले भी आ चुका है क्वेश्चन और पहले भी अपन ने बात करी थी और यहाँ पर भी क्वेश्चन आया हुआ है भाई। इसका मतलब है ये क्वेश्चन रेगुलर क्या हो सकते हैं, रिवाइज भी हो सकते हैं। तो मैंने बताया था ना, they have DNA with protein नहीं होंगे। <clears throat> They have free DNA without protein coat हो सकता है। They have RNA with protein coat नहीं, they have free RNA without protein coat, ठीक है ना। तो इनके पास प्रोटीन कोट एब्सेंट होता है, केवल न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट होता है। 49, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement is the correct? चलो भाई देख लो। Fusion of the protoplasm between two motile and non motile gamete called the plasmogamy. अचल युग्मक पर दो चल युग्मकों के बीच जीव द्रव के संलयन के कोशिका द्रव का लयन कहा जाता है, ठीक है। जो जीव जीवित पादपों पर निर्भर होते हैं उन्हें मृतोपजीवी कहा जाता है। Organ that the depend on the living plant are the called the saprophytic, ठीक है। Some of the organism the can fix atmospheric nitrogen the special cell the sieve cell. Which following the statement is correct? भाई ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर आपको पता है कुछ ऐसे होते हैं जो स्पेशल सेल होती है, उनको बोलते हैं कौन सी सेल, याद करो, स्पेशल सेल को क्या बोलते हैं, हेट्रोसिस्ट, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन काम करती है, इसलिए और बाकी के सब गलत हो गए। एक सही कौन सा हो गया, थर्ड आंसर।
फिफ्टी, प्राणियों में वर्गीकृत सर्व का कौन से अधिक्रमक विन्यास आरोही क्रम में सही है? In the taxonomic category which hierarchy arrangement in the ascending order the correct the case. मैं ये पहले भी बता चुका हूं, इसका मतलब है दोबारा क्वेश्चन ये रिपीट हुआ है 2022 के अंदर, इसलिए कभी क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। <coughs> किंगडम है, किंगडम के बाद आप जानते हो बेटा फाइलम आता है, फाइलम के बाद क्लास आती है, क्लास के बाद ऑर्डर आता है, ऑर्डर के बाद फैमिली आती है। तो देख लीजिए यहाँ पर कौन सा है, किंगडम है, फाइलम है, ये देखो किंगडम है, फाइलम है, क्लास है, ऑर्डर है, फैमिली है, जीनस स्पीसीज है। तो चौथा आंसर सही हो रहा है। ओके भाई, ये तो सारी चीजें आपको दिमाग में फिट रखनी पड़ेगी। 51, given below are the two statement, नीचे दो कथन दिए गए हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं, ठीक है। तो देखते हैं, mycoplasma can pass through less than one micron filter size. Mycoplasma एक माइक्रोन से कम फिल्टर साइज से भी बाहर निकल सकते हैं, क्योंकि सबसे छोटे होते हैं, आसानी से निकल सकते हैं। ओके, माइकोप्लाज्मा कोशिका भित्ति युक्त बैक्टीरिया है, mycoplasma are the bacteria with cell wall, नहीं, ये गलत हो गया, क्योंकि माइकोप्लाज्मा पे सेल वॉल नहीं होती है। In the light of the above statement choose the most appropriate answer from the option given below. तो statement first is the correct but statement second is incorrect, ठीक है, तो ये वाला हो जाएगा, क्योंकि पहला तो सही है बट सेकंड गलत है। क्वेश्चन नंबर है 52, निम्न में से कौन सा कथन सही है? Which of the following is a correct statement? Bacteria अनन्य परपोषी जीव होते हैं, bacteria are the exclusive heterotrophic organism, बिल्कुल है। बैक्टीरिया कैसे होते हैं बेटा? हेटेरोट्रोपिक होते हैं mostly. Slime mould are the saprophytic organism classified under the kingdom Monera, ये गलत हो गया क्योंकि ये प्रोटिस्टा का है। Mycoplasma have DNA, ribosome and cell wall, cell wall नहीं होती है, ये गलत हो गया यहां से। Cyanobacteria are the group of autotrophic organism classified under the kingdom Monera, क्या मोनेरा का है साइनोबैक्टीरिया? यस है। और क्या करता है? ऑटोट्रोपिक ऑर्गेनिज्म होता है, क्योंकि ये फोटोट्रोपिक होते हैं और आसानी से क्या कर सकते हैं, ये फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। तो आंसर फोर्थ हो गया, क्योंकि मोस्टली आप जानते हो हेटेरोट्रोपिक भी होंगे, ठीक है, लेकिन एक्सक्लूसिव दे दिया ना यहाँ पर, इसलिए ये हेटेरोट्रोपिक नहीं होंगे, क्योंकि सेप्रोफाइटिक भी होते हैं, सिम्बायोटिक भी होते हैं, हेटेरोट्रोपिक भी होते हैं, सब तरह के बैक्टीरिया होते हैं, इसलिए आपका आंसर चौथा सही हो जाएगा।
53, मवेशियों में मेड काउ रोग, मनुष्य में सीआर जैकब रोग संक्रमण होता है। अरे मेड काउ डिजीज प्रियोन, कहाँ है प्रियोन भाई? प्रियोन मेनली अमेरिका में होता है ज्यादातर। क्वेश्चन नंबर है 54, निम्न में से वर्गीकरण सहायता साधन कुंजी के बारे में क्या सही है? Which of the following the true about the taxonomic aid key. हाँ भाई, की क्या कहती है? <coughs> Key are the base on the similar and dissimilar, सही है। Key is the analytic nature, सही है। Key are the base on the contrast character pair the called couple, ये भी सही है, क्योंकि आप जानते हो कि एक दूसरे से ऑपोजिट करेक्टर होते हैं बेटा ये। भाई एक तो कॉन्ट्रास्ट करेक्टर आप जानते हो जो पेयर के रूप में पाए जाते हैं, जैसे मैंने कहा कि लीफ प्रेजेंट, भाई एक स्टेटमेंट तो ये हो गया लीफ प्रेजेंट, और एक हो गया leaf not present, leaf not present, तो ये दो स्टेटमेंट हो गए। तो दोनों स्टेटमेंट कैसे हो गए बेटा, एक दूसरे का ऑपोजिट हो गए ये, तो ऑपोजिट हो गए तो ये की के लिए होते हैं, बिल्कुल सही है। Same key the can the use the all taxonomy category, ये गलत हो गया। Each statement the key of the called the lead, बिल्कुल सही है। जितने भी स्टेटमेंट अपन लिखते हैं ऑपोजिट लीड, प्रत्येक स्टेटमेंट को क्या बोलते हैं, लीड कहते हैं, तो सही है, तो ये भी सही है। तो क्या है ये, ए बी सी ई, कौन सा है देखो, ए बी सी ई पहला, तो first answer is the correct. Okay, ये लो बेटा, तो ये आपके कंप्लीटली यहां पर होते हैं बेटा आपकी प्लांट टेक्सोनोमी, और प्लांट टेक्सोनोमी के अंदर अपन के हाँ हाँ <clears throat> plant diversity, और प्लांट डाइवर्सिटी के अंदर जो मेनली नोमेनक्लेचर था इनमें बेटा आपके, और, अ, लिविंग वर्ल्ड था, और प-, बाकी के आपके यहाँ पर, तो ये आपका कंप्लीट होता है, ठीक है ना बेटा, GURUNEETi का, और आपके अगले नीति फिर बाद में चलेगी।